हेलो टीचर्स, ये अभी एमसीडी का जो पीआरटी का पेपर हुआ था उसमें एक क्वेश्चन आया था कोल्ब लर्निंग थ्योरी से, तो आज हम इसके बारे में पढ़ेंगे। इसका आंसर है मोस्ट कॉग्निटिव अप्रोच पूछ रहा है, ये लर्निंग स्टाइल से है, इसका आंसर आप खुद दोगे तो इसका आंसर अभी तो एसिमिलेशन बता देता हूँ आपको। इसके बाद एक और इसी से क्वेश्चन था अगला कोल्ब लर्निंग स्टाइल से कि जो एक्टिव कंसेप्चुअलाइजेशन एक्टिव एक्सपेरिमेंटर है, इसका आंसर कन्वर्जर है, है ना। इसकी अभी दोनों इसके आंसर आप खुद दोगे आगे के एक्सप्लेनेशन में। चलो इसे शुरू करते हैं। तो अभी आप देखें कि उन, उनने ये सब वर्ड पूछ रखे हैं, तो ये इसके लर्निंग साइकिल में है, ये कोल्ब का लर्निंग साइकिल है। हम देखेंगे इन सारी इन सारी चीज़ों को। तो पहले का आंसर जो मैंने मोस्ट कॉग्निटिव पूछ रखा था उसका आंसर एसिमिलेशन था, और इसके और इसके बीच पूछ रखा था कौन सा लाइज करता है, उसका कन्वर्जर है। तो इसको हम एक्सप्लेन करते हैं, मेरे साथ बने रहें। दोस्तों ये हैं डेविड कोल्ब और ये अमेरिका के थे। 1939 में इनका बॉर्न हुआ था और 1984 में इन्होंने लर्निंग स्टाइल और लर्निंग साइकिल दे दिया था। तो आप इन्हें देख रहे हैं आप, ठीक है। ये जी जॉन डीवी, जीन पियाजे और कर्ट लेविन से प्रभावित थे। तो जॉन डीवी का एक्सपेरिमेंट एक्सपेरिमेंट जो उन पे वो दिखाई देता है, कंस्ट्रक्टिविस्ट जो दिखाई देता है जीन पियाजे का, और ये सोशल साइकोलॉजी के जो फादर हैं कर्ट लेविन, ये भी इनके इनकी इनकी थ्योरियों में इनकी सारी फिलोसफी दिखाई देती है। तो आज हम इनके बारे में पढ़ेंगे, डेविड ए कोल्ब के बारे में। ओके दोस्तों, तो सबसे पहले हम इसके लर्निंग साइकिल की बात करेंगे। तो जो कोल्ब से कोल्ब थे उन्होंने बताया कि लर्निंग साइकिल चलता है इस तरीके से कि पहले ये रिफ्लेक्शन समझ सकते हैं। रिफ्लेक्टिव ऑब्जर्वेशन क्या है, हम किसी को बाइक चलाते हुए देख रहे हैं, हम देख रहे हैं भाई ये बाइक चला रहा है, कि उसको रिफ्लेक्ट कर रहे हैं उस पर हम। इसको मैं दिखाता हूँ आपको, इस एक इन्होंने अच्छे से एक्सप्लेन करा है, थिंक कर रहे हैं। ये देखो कि हम रिफ्लेक्टिव ऑब्जर्वेशन में क्या कर रहे हैं, हम एक किसी को बाइक चलाते हुए देख रहे हैं कि वो बाइक चला रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले ये कर रहे हैं, हम देख रहे हैं, एक्सपीरियंस कर रहे हैं। फिर क्या है एब्स्ट्रैक्ट कंसेप्चुलाइजेशन, हम क्या कर रहे हैं, learn the theory of riding, speed, posture, help, की बैलेंस, हम ये सब सीख रहे हैं, हम समझ रहे हैं कि बैलेंस करना है इसे, है ना, और सामने देखना है, गियर ऐसे हैं, स्पीड ऐसे बनेगी, इस तरीके से दूसरा स्टेप आ जाएगा। तीसरा क्या है, एक्टिव एक्सपेरिमेंटेशन क्या है, हम क्या कर रहे हैं, get on the bike and attempt to ride, हम उसको चलाना चाह रहे हैं अब तीसरे वाले में। और फिर फिर ये आगे बढ़ेगा, फिर कंक्रीट एक्सपीरियंस आएगा, फिर अपना एक्सपीरियंस आ जाएगा हमें लास्ट वाले में कंक्रीट एक्सपीरियंस, फिर उसको आगे हम अप्लाई कर देंगे दोबारा।
तो ये चार स्टेप हुए। रिफ्लेक्टिंग ऑब्जर्वेशन के उसको वॉच कर रहा है, वो देख रहा है, हम किसी भी चीज़ को देख रहे हैं, बाइक नहीं, कोई भी चीज़ हो सकती है। फिर एब्स्ट्रैक्ट कंसेप्चुलाइजेशन आ रहे हैं, उसके रूल बना रहे हैं हम अपने आप। तीसरा क्या है, एक्टिव एक्सपेरिमेंटेशन, कि हम उसको ट्राई कर रहे हैं, एक्टिव अप्लाई कर रहे हैं, जनरलाइज कर रहे हैं, तो उससे हमें कंक्रीट एक्सपीरियंस मिल रहा है, इससे समझ सकते हैं यहाँ पर। और जैसे इस तरीके से इन्होंने काफ़ी अच्छा समझा रखा है यहाँ पर, हम देख सकते हैं ये कंक्रीट एक्सपीरियंस, या रिफ्लेक्टिव ऑब्जर्वेशन, एक्टिव कंसेप्चुलाइजेशन और एक्टिव एक्सपेरिमेंटेशन। यहाँ से समझ लो ये वो है कि उसको ऑब्जर्व करना, उस पर रिफ्लेक्ट करना कि किस तरीके से वो चला रहा है, हम उसे देख रहे हैं। फिर क्या है, अपने नियम बना रहे हैं, हम समझ रहे हैं कि भाई ये ऐसे चलना है, ऐसे कर रहा है, ऐसे कर रहा है। फिर क्या है, हम गेट राइड कर रहे हैं उस पर, हमने सवारी करी तो उसको फिर हमने, हमें एक एक्सपीरियंस मिल गया। इस तरीके से समझ सकते हो आप। ठीक है दोस्तों, ये था इसका लर्निंग, यह लर्निंग साइकिल के लर्निंग साइकिल ऐसे चलता है किसी भी में, जो इन्होंने बोला कॉल ने उनके अकॉर्डिंग। तो इस पर भी क्वेश्चन आ सकता है, स्टेप पूछ सकता है कौन कौन से हैं, कैसे भी क्वेश्चन बन सकता है। अब आगे बढ़ते हैं, हम लर्निंग स्टाइल की बात करते हैं। वो लर्निंग साइकिल था कि साइकिल में चल रहा था, पहले हम क्या कर रहे थे, ऑब्जर्व कर रहे थे, फिर कुछ नियम बना रहे थे, फिर हम उसको अप्लाई कर रहे थे, फिर उससे एक्सपीरियंस आ रहा था, इस तरीके से साइकिल चल रहा था। अब बात करते हैं लर्निंग स्टाइल की कि कुछ जो थिंकर होते हैं, हम लोग जो हैं, जो भी लर्नर है वो डाइवर्जर लर्नर हो सकता है, एसिमुलेटर हो सकता है, कन्वर्जर हो सकता है, या फिर एकोमोडेटर हो सकता है। तो अभी समझते हैं कैसे। तो इस पर क्वेश्चन कैसे आया था आप देख चुके हो। उसने पूछा था कि कन्वर्जर जो लर्नर होता है, मतलब कौन सा लर्नर जो होता है स्टाइल, वो किन इन दोनों से मिलकर बना होता है। तो उसमें ये पूछ रखा था ये और ये वाला। तो कोई भी जो लर्निंग स्टाइल है इसमें से, तो जैसे डाइवर्जर है तो वो इन दोनों से मिलकर बना होगा, अपने बीच साइड वालों से, है ना। अगर एसिमुलेटर है तो वो इस इन दोनों से मिलकर बना होगा ना। जैसे अगर ये कन्वर्जर है तो इन दोनों से मिलकर बना होगा, और एकोमोडेटर है तो वो इन दोनों से मिलकर बना होगा। तो ये समझने, ये चार्ट याद करना है हमें, इससे हम समझ जाएंगे। तो हमसे देख सकते हैं डाइवर, इन पे एक एक करके आप बात करते हैं, उससे और अच्छा समझ में आएगा। अब हम इससे समझते हैं दोस्तों, इससे समझते हैं कि जैसे अब सबसे पहला देखें कि डाइवर, पहले वो चार स्टेप कंक्रीट एक्सपीरियंस हैं, यहाँ पर रिफ्लेक्टिव ऑब्जर्वेशन है, यहाँ पर एब्स्ट्रैक्ट कंसेप्चुअलाइजेशन है, यहाँ पर एक्टिव एक्सपेरिमेंटेशन है। ये तो हम शुरू में ये लर्निंग स्टाइल का पार्ट है, ठीक है। और ये सॉरी ये लर्निंग साइकिल का पार्ट है, ठीक है। अब हम लर्निंग स्टाइल की बात करें तो चार तरीके के लर्निंग स्टाइल हैं मेन, डाइवर्जिंग, एसिमुलेटिंग, कन्वर्जिंग या एकोमोडेटिंग, या डाइवर्जर, एसिमुलेटर, कन्वर्जर या एकोमोडेटर, ठीक है। तो जो डाइवर्जर है वो इन दोनों से मिलकर बना है। तो क्वेश्चन ऐसे ही आता है, अब तक देखा आपने। और ठीक है, इनके बारे में एक एक करके बात करते हैं। ध्यान रखना जो बीच वाला है ये ये साइड वाले दो से मिलकर बना है।
अब एक एक करके इन पे बात करते हैं। सबसे पहले डाइवर्जर की बात करते हैं। तो पहले वो बताता हूँ एसिमिलेटर आपको, क्योंकि उससे वो क्वेश्चन हो जाएगा हमारा। तो एसिमिलेटर में क्या है, पहले ये समझ लो ये मोस्ट कॉग्निटिव अप्रोच है। इसमें सबसे ज़्यादा जो थिंकर है, इसे मैं एसिमिलेटर भी हो सकता हूँ, आप एकोमोडेटर भी हो सकते हैं। थिंकिंग पे बात है, कुछ लोग करके सीखते हैं, कुछ लोग सुनकर, कुछ लोग देख कर, तो वो अलग तीन तरीके के नॉर्मल लर्निंग स्टाइल हैं। अब ये कुछ आगे हैं, अच्छे और और डीप हैं, ये समझ लो। तो वो क्वेश्चन आया था मोस्ट कॉग्निटिव अप्रोच कौन सी है लर्नर की, तो एसिमिलेटर, उसका आंसर मैंने बता दिया था एसिमिलेटर, ठीक है। इसी तरह क्वेश्चन आ सकता है कि कौन हेड ऑन अप्रोच कौन सी है, तो हेड ऑन अप्रोच कौन सी है दोस्तों, एकोमोडेटर। एकोमोडेटर लर्नर जो होते हैं वो कंक्रीट और एक्टिव एक्सपेरिमेंट से बने होते हैं, एक्सपेरिमेंटर होते हैं, और हैंड ऑन के वो मोस्ट हैंड ऑन अप्रोच है, और मोस्ट कॉग्निटिव अप्रोच है एसिमिलेटर, आप देख सकते हैं मोस्ट कॉग्निटिव, और मोस्ट हैंड ऑन कौन सी है, एकोमोडेटर। अब हम यहाँ बात करते हैं डाइवर्जर और कन्वर्जर, थिंकर या कह सकते हो लर्नर। डाइवर्जर जिससे ही पता है, डाइवर्जर का मतलब क्या होता है, आउट ऑफ द बॉक्स, इसी कई बार पूछा गया है, जो लोग क्रिएटिव होते हैं इस तरीके के, तो out of the box thinking diverger. तो ये जो इस पे बात करें हम, ये जो डाइवर्जर वाले होते हैं ये बने किससे होते हैं, कंक्रीट और रिफ्लेक्टिव ऑब्जर्वेशन। इसको देखते हैं पहला और दूसरा वाला, है ना। साइकिल में देखें तो पहले यहाँ कंक्रीट था, यहाँ रिफ्लेक्टिव था, या एब्स्ट्रैक्ट कंसेप्चुलाइजेशन था, फिर यहाँ पर जनरलाइज जो कर दिया था वो था चौथा वाला आपका, है ना, जो एक्टिव एक्सपेरिमेंट वाला था, ठीक है। तो इसमें दो दो हैं सब, ये आपको उस, उसको देखोगे आप चार्ट, उससे आपको बहुत अच्छी तरह याद हो जाएगा, है ना। ये इस वाले से आप याद कर सकते हैं ना। ये इसको आप पॉज करिए, स्नैपशॉट लीजिए, स्क्रीनशॉट लीजिए और इससे याद करिए कि कौन सा किस किस में आता है। इसको आप न्यूमोनिक्स बनाइए, न्यूमोनिक्स मतलब शॉर्ट फॉर्म, उससे याद करिए। हम बात करते हैं, हैं और ये आउट ऑफ द बॉक्स मैंने आपको बताया, ये किसने दिया था out of the box thinking, और ये कन्वर्जर डाइवर्जर थिंकर किसने बोला था, ये दिया था जेपी गिलफोर्ड ने। दो तरीके की थिंकिंग, कन्वर्जर और डाइवर्जन, ये पूछ लिया जाता है कई बार। तो डाइवर्जर जो होगा वो आउट ऑफ बॉक्स खुद सोचेगा और कई तरीके से सोचेगा, मल्टीपल पॉसिबिलिटीज़ होंगी ना। वो अधिकतर पूछेगा वाई, ये इसकी पहचान है, वाई का क्वेश्चन वो पूछेगा। मैं शायद अपने आप को मैं बताता हूँ, मैं ये मानता हूँ क्योंकि मैं ऐसे क्वेश्चन बहुत करता हूँ और मैं क्रिएटिव ज़्यादा सोचता हूँ, मतलब बहुत सारे आंसर सोचता हूँ, जल्दी सेटिस्फाई नहीं होता। और सब अपना अपना आप, आप भी हो सकते हो, ये आप आप कॉम्पिटिटर भी हो सकते हो, लर्निंग बाय डूइंग भी हो सकते हो, एसिमुलेटर भी हो सकते हो, बहुत अच्छे इंटेलिजेंट, और कन्वर्जर भी हो सकते हो। हम चा, इन चारों में से एक ना एक हर एक होना है, तो आप खुद एनालाइज करें उसको, देखें, ठीक है। तो ये पहला वाला जो है आप देख रहे हो डाइवर्जर के बारे में बताया मैंने आपको, तो ठीक है। फिर डाइवर्जर पता लग गया, वाई क्वेश्चन पूछते हैं, और ठीक है, एक एक दूसरे पे वर्किंग विथ ईच अदर काम करते हैं। और कन्वर्जर जो होते हैं वो क्या है, कन्वर्जर क्या है, वो ज़्यादा मतलब क्रिएटिव नहीं, इंटेलिजेंट की ज़्यादा वो होती है इसमें। और practice, work in practice, try out their idea to see ना, many thing effectively, small careful changes, they prefer alone independently. और मैं मेरे जैसा क्या करेगा, ग्रुप में रहेगा। और ये तो इस तरीके का मोटा मोटा मैंने आपको बता दिया। एक बार इसका ओवरव्यू भी ले लेते हैं एक एक करके, तो शायद और हम कन्वर्जर देखते हैं। तो ये क्या होते हैं कन्वर्जर, एब्स्ट्रैक्ट एक्टिव, ये उसी से बनाया है, इस एरो से समझ सकते हो चार। Think and do, prefer a practical use of knowledge. Converger जो होते हैं prefer a practical use of knowledge, problem solve and decision maker होते हैं। और technical problem and personal problem ये प्रेफर करते हैं, जैसे इंजीनियर वगैरह होते हैं, ये सब आप समझ सकते हो इसको, ठीक है। अब अगला देखते हैं एसिमुलेटर कौन होते हैं। एसिमुलेटर वही मोस्ट कॉग्निटिव वाला, तो ये ऐसे देखोगे तो एब्स्ट्रैक्ट एंड रिफ्लेक्टिव होते हैं, थिंक एंड वॉच से सीखते हैं, पुल इंफॉर्मेशन टुगेदर सबसे ज़्यादा दिमाग लगाते हैं, like to design a model. और थ्योरीज जो होते हैं ना, बढ़िया बढ़िया थ्योरीज बड़े बड़े, वो एसिमुलेटर के अंदर आते हैं ज़्यादातर, इसे समझ सकते हैं। और फिर है आपका एकोमोडेटर। एकोमोडेटर क्या होते हैं, एक्टिव एंड कंक्रीट होते हैं, है ना, क्योंकि करके सीखते हैं। सबसे ज़्यादा हैंड ऑन एक जो वो होता है, मोस्ट हैंड ऑन जो लर्निंग स्टाइल है वो ये है। और feel and do, great adapter, trial and error use करते हैं, बार बार करते हैं, बार बार करते हैं, बार बार करते हैं। और एक फर्स्ट एंड then reform, पहले एक्ट करते हैं फिर रिफॉर्म करते हैं। और लास्ट है डाइवर्जर। डाइवर्जर क्या है, डाइवर्जर का मतलब है डाइवर्जर में आउट ऑफ थिंकिंग करेगा, ग्रुप में रहना पसंद करेगा, वाई वाई के आंसर पूछेगा। यही आपका आज की हमारा वीडियो थी। इसको लाइक करें, शेयर करें, लोगों को बताएं और चैनल को आगे बढ़ाएं और कमेंट करें। ओके, thank you दोस्तों।